नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में। मैं हूं आपकी वही अंजलि। हम ना तुम्हें खोना चाहते हैं, ना तुम्हारी यादों में रोना चाहते हैं, बस तुम्हारा साथ मिले हमें हर पल, बस इतनी सी बात तुमसे कहना चाहते हैं। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। आज के दिन जिनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी ओर से ढेर सारी बधाइयाँ हो और गुड विशेस हो। तो चलिए अब स्टार्ट कर लेते हैं। मैं धन्यवाद करता हूं मेरे बीते हुए कल को, जिसने मुझे बहुत कुछ सिखाया, और भविष्य को कहता हूं कि मैं और भी कुछ सीखने के लिए तैयार हूं। तारीफ निकालने वालों से ज्यादा गलतियां निकालने वालों को सीरियस लीजिए। आज जो दर्द सह रहे हो वो जो है कल आपकी ताकत बनेगी। याद रखिए कि पुरानी आदतें नए रास्ते नहीं खोलती। कितना अच्छा हो जब आप अपने माइंड को इतना ट्रेन कर दो कि जब भी कोई आपको कुछ भी कह दे तो आपको बुरा ना लगे। वहां आप साइलेंट रहें, क्योंकि कई बार चुप रहना ही सबसे बड़ा जवाब होता है। इंसान सफल तब होता है जब वो दुनिया को नहीं बल्कि खुद को बदलना शुरू कर देता है। इंसान सफल तो तब होता है जब हर इंसान में पॉजिटिव साइड देखना शुरू करता है। हम सब बड़े होते ही कुचल देते हैं पैरों तले अपने बचपन को, लेकिन कुछ लोग इसे अपने अंदर जिंदा रखते हैं। अपने जीवन के सारे दिन एक कैदी की तरह गुजारने से अच्छा है कि आजादी के लिए लड़ते हुए मर जाओ। जो खिलाड़ी है उसी को पता है कि वो कितनी बार फेल हुआ है। ऑडियंस को उसकी आखिरी कोशिश ही नजर आती है जो उसकी काम कर गई। जो शेर जितना जख्मी होता है वो उतने ही भड़क के साथ वापिस आता है। इतने आसान मत बनो कि कोई भी आपको जान सके। उन्हें जोर लगाने दो ये समझने के लिए कि आप दरअसल क्या हो। एक जिंदा इंसान ही ये बात बिना डरे बोल सकता है कि मेरी जिंदगी में कितने ही दुख, कितने ही स्ट्रगल आए, मैं उन सब परेशानियों का सामना करने के लिए तैयार हूं, क्योंकि जीवन एक परिश्रम है। अगर आप सूर्य की तरह चमकना चाहते हो तो पहले सूर्य की तरह तपिए। अब्राहम लिंकन कहते हैं कि मैं धीरे चलता हूं लेकिन कभी भी पीछे नहीं मुड़ता। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि आज आपके लिए शुभ रंग यानी कि लकी कलर रहने वाला है आपके लिए गुलाबी यानी कि पिंक। और आज के लिए जो लकी नंबर है वो रहने वाला है नंबर छः। कुछ लोगों को और आदतों से एक निश्चित दूरी बनाए रखिएगा ताकि आप बुरी परिस्थितियों से बाहर निकल सके। आपको संगति आज अच्छी करनी होगी खुद की। कार्यों के साथ भावनाओं को आपको बैलेंस करना होगा।
आज आपके विकास के लिए एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसलिए बैलेंस करना बहुत ज़रूरी है। अपने काम पर भावनाओं को हावी ना होने दीजिए, इससे आपको काम करने में काफ़ी आसानी भी होगी। टायर ट्यूब के थोक व्यापारियों को उल्लेखनीय लाभ हो सकता है। कार्य विस्तार पर खर्च हो सकता है। गाड़ी बस आज के दिन जो है ध्यानपूर्वक चलाइएगा। धर्म कर्म और आध्यात्मिकता के प्रति आपका विश्वास आपके अंदर शांति, पॉजिटिव ऊर्जा का संचार कर रहा है और ये सबसे अहम बात है। आप जीवन को पॉजिटिव नज़रिए से समझने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि एक बेहतरीन उपलब्धि है और इससे जो है आपके कई रास्ते खुलने वाले हैं। घर के किसी नज़दीकी रिश्तेदार या फिर मित्र से मतभेद हो सकता है, इसलिए किसी पर भी ज़्यादा भरोसा मत कीजिएगा। स्टूडेंट्स जो हैं वो भी आज पढ़ाई में ध्यान ना देकर घूमने फिरने में अपना समय ज़ाया कर सकते हैं, इसलिए जो है आपको थोड़ा जो है अपने स्टडी के प्रति जो है आपको सतर्क रहना होगा। सितारे ये भी कहते हैं कि आज का दिन आपके लिए अपना नज़रिया दुरुस्त करने का भी है। अगर आपके पक्ष में कुछ काम हो नहीं हो रहा है, यानी कि जो काम आपके अकॉर्डिंगली नहीं हो रहा है, तो आपको थोड़ा सा नज़रिया बदलने की ज़रूरत पड़ेगी। अपनी इच्छाओं को दूसरे पर थोपने की कोशिश मत कीजिएगा। कुछ प्रॉब्लम्स या परेशानियां आपके सामने आज हो सकती हैं, लेकिन आप इसे जो है आसानी से निपट सकते हैं। कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो दिन आपके लिए कुछ चुनौतियों के साथ पॉजिटिविटी भी ला रहा है, यानी दोनों जो है चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं, पॉजिटिव भी और थोड़ी बहुत नेगेटिव भी। आज का दिन परिवार के साथ आराम और मौज मस्ती करने का भी होगा। प्रॉपर्टी के लेन देन से रिलेटेड कुछ प्लानिंग्स बन सकती हैं आपकी। घर के बदलाव के संबंध में कुछ कार्य हो सकता है, नवीनीकरण करवा सकते हैं या फिर घर की कुछ मुरम्मत या पेंट वगैरह करा सकते हैं। ध्यान रखिएगा इस बात का कि किसी पैतृक संपत्ति को लेकर भाइयों के साथ कुछ झगड़ा ना होने पाए, वरना बहुत प्रॉब्लम हो सकती है। लेकिन ज़रा से सावधानी और समझदारी से परिस्थितियां काबू भी आ सकती हैं और आप इस चीज़ में सक्षम हैं, आप कंट्रोल कर सकते हैं। आगे बढ़ते और बात करते हैं आज के बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर में आज का जो दिन कहता है कि पेमेंट आदि इकट्ठे करने का होगा, यानी कि अगर आप जो हैं किसी चीज़ में काम करते हैं और आपने किसी से पैसा लेना है तो आपको पेमेंट मिल सकती है, आप पैसे इकट्ठे कर सकते हैं। अपनी पार्टियों के साथ कॉन्टैक्ट स्थापित करने, अपना काम पूरा करें। नौकरी पेशा व्यक्ति आज अपनी छुट्टी का भरपूर एंजॉय कर सकते हैं कुछ लोग, लेकिन इस छुट्टी के कारण थोड़ा बहुत काम जो है आपका पीछे भी रह सकता है।
आज आप प्रतिरोध और कई चुनौतियों के बावजूद करियर के मामले में सुरक्षित रहेंगे। आज आपको काफ़ी हद तक जो है बहुत ही लाभ देखने को भी मिल सकता है। कार्यक्षेत्र में आज कई जो गतिविधियां हैं वो आपके अनुसार नहीं हो पाएंगी, लेकिन फ़ोन के ज़रिए आपको कई इंपॉर्टेंट ऑर्डर्स भी मिल सकते हैं। ऑर्डर्स का मिलना यानी कि आपकी आर्थिक स्थिति को सुधार सकता है, इसलिए थोड़ा सचेत भी रहना होगा। जो लोग नौकरी करते हैं उनको छुट्टी के बावजूद ऑफिस का काम भी करना पड़ सकता है। साथ ही में आज आपको काम करने के लिए कुछ विशेष अधिकार और स्वतंत्रता भी मिल सकती है। बॉस आपसे जो है वो खुश हो सकते हैं, आपके काम को सराहा भी जाएगा। और जो लोग ऑनलाइन काम करते हैं उनके लिए बहुत ही बढ़िया समय रहेगा। आमदनी में कोई भी जो है कटौती नहीं आएगी, सब कुछ ठीक ठाक और आगे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। ये बात की हमने बिजनेस और करियर की, तो बात करते हैं आज के लव लाइफ के बारे में। तो लव लाइफ में आज सितारे कहते हैं कि पारिवारिक माहौल बहुत ही खुशनुमा बना रहेगा। मनोरंजन और हास परिहास में समय बीत सकता है। काफ़ी इंजॉय कर पाएंगे आज आप दिन को। आपको अपने रिश्तों में कुछ बाधा भी नज़र आ सकती है। रिश्तों में ताजगी लाने के लिए आपको कुछ नया और रिन्यू करना चाहिए। अगर आप ऐसा करते हैं तो आपका जो पार्टनर है आपसे बेहद प्रभावित हो सकता है। रिश्ता कठिन समय से गुजर रहा है और इस पर ध्यान देना बेहद ज़रूरी है, वरना गड़बड़ हो सकती है। आज पति पत्नी के संबंधों में भी जो है किसी प्रकार की तकरार उत्पन्न होने की संभावनाएं बन रही है। घर के कामों में ज़्यादा हस्तक्षेप करने से बचना होगा। अगर आप ऐसा करेंगे तो यकीनन आप अपने ही सिर पर जो है मुसीबत मोल ले लेंगे और इससे जो है आने वाले दिनों में आपको बहुत ही नुकसान उठाना पड़ सकता है। बेहतर यही होगा कि कम बोले और ज़्यादा हस्तक्षेप किसी की बातों पर मत कीजिएगा। बस अपने से काम लीजिए, अपना काम करते जाइए। इसी के साथ ही अब बात करते हैं आज के हेल्थ के बारे में। तो आज के दिन की हेल्थ कहती है कि गरिष्ठ या भारी खान पीन की वजह से आज गैस, कब्ज की शिकायत हो सकती है, जिससे कि आज आपको थोड़ा जो है जो फोकस है काम में वो बिगड़ सकता है। सेहत के मामले में समय जो है आपके लिए ठीक ठाक रहेगा, ज़्यादा ठीक नहीं लेकिन मिला जुला समय कहा जा सकता है। बाकी जो लोग हैं उनका स्वास्थ्य पहले से बेटर रहेगा, पूरा लाभ उठाइए, ज़रूर आप ठीक होंगे। इसी के साथ ही फिजूल की चिंता नहीं करनी है, वरना मानसिक टेंशन बढ़ सकती है। तो बात करते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो आज आपके लिए विशेष उपाय ये है कि आज आपको जो है भगवान शिव को बिल पत्र चढ़ाने चाहिए। साथ में अगर आप धतूरा चढ़ाते हैं तो और भी ज़्यादा फायदेमंद रहेगा। आप में से कुछ लोग अगर व्रत करना चाहते हैं तो इससे आर्थिक स्थितियों में आपको काफ़ी हद तक लाभ मिल सकता है। और याद रखिए, घर में अगर आपके कोई टूटा हुआ सामान है, रुकी हुई घड़ी है, तो उसको बाहर निकाल दीजिए, तो ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। धन्यवाद।